Hello friends, welcome back to our channel. This is Raj from Radical TechArt, your process automation strategist. आज हम आपके लिए लेके आए हैं sensocon से ऑफर किए जाने वाला series A digital differential pressure gauge series. Sensocon के डिजिटल प्रेशर मेजरमेंट सीरीज को ए सीरीज नेम दिया गया है एंड मेनली इसमें थ्री टाइप्स अवेलेबल है, A one series, A two series and A four series. Differences की अगर बात करें तो A one is basically a normal digital differential pressure gauge. Then अगर ए टू सीरीज देखेंगे तो इसमें आपको एक प्रोसेस आर्क का ऑप्शन मिल जाता है in compare to A one series. अगर फुल्ली फंक्शनल सीरीज की बात करें तो वो रहने वाला है sensocon का ए फोर सीरीज। इसमें आपको ए वन एंड ए टू में दिए गए सारे स्पेसिफिकेशन अवेलेबल है। एंड एडिशनली अगर देखेंगे तो इसमें आपको रिले आउटपुट जैसे कंट्रोलिंग Features भी मिल जाते हैं। सारे ही अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो आप स्क्रीन पे तीनों मॉडल के स्पेसिफिकेशन देख पाएंगे। मेन स्पेसिफिकेशन देखें तो इसमें सीरीज में आपको लेस देन और equal to four inch water column pressure range के लिए टू पी एस ए का मैक्सिमम प्रेशर कैपेसिटी मिलता है and for pressure greater than और equal to five inch water column आपको टेन पी एस ए तक का मैक्सिमम प्रेशर कैपेसिटी मिल जाता है। मीडिया कॉम्पेटिबिलिटी की बात करें तो ये प्रेशर गेज आप एयर या फिर कॉम्पेटिबल नॉन कंबक्शनल गैस के लिए यूज करवा सकते हैं। accuracy देखेंगे तो सारे सीरीज में थ्री टाइप्स की accuracy वाले मॉडल्स आपको मिल जाते हैं। एक रहता है स्टैंडर्ड वन परसेंटेज accuracy वाले मॉडल्स, फिर आते हैं पॉइंट फाइव की accuracy वाले मॉडल्स एंड लास्टली आपको ऑप्शन में पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंटेज की accuracy वाले मॉडल्स भी मिल जाते हैं। ये वाले digital differential pressure gauge series में आपको minus twenty three to sixty degree Celsius का ऑपरेटिंग टेम्परेचर रेंज मिल जाएगा। आउटपुट की अगर बात करें तो ऑप्शंस में आपको फोर टू ट्वेंटी मिली एम्पियर और रिले आउटपुट का ऑप्शन मिल जाता है। रिलेस के ऑप्शन की बात करें तो इसमें आपको टू एस पी डी टी relays मिलती है और ऑप्शन में आप eight ampere two hundred and fifty volt A C operated या फिर five ampere thirty volt D C operated relay select कर सकते हैं। जैसे कि आपको पहले हमने बताया कि इस सीरीज में आपको अलग-अलग स्पेसिफिकेशन या फिर as per customer requirement different models मिल जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे आप मॉडल सिलेक्शन कर सकते हैं। ये सीरीज में आपको मॉडल नंबर अभी स्क्रीन पे दिखे गए फॉर्मेट में मिल जाता है। यही बेसिकली ये जो है that means कि आप कौन सी सीरीज की बात कर रहे हैं। अगर आगे देखेंगे तो एक ही बात जो फर्स्ट डिजिट जो है वो है इंडिकेट करता है डिस्प्ले टाइप को, जो कि डिफरेंशिएट किया जाता है on the basis of process arc requirement and relay output requirement. Then second digit indicate करता है कंट्रोल एक्शन को। तो बेसिकली अगर आपको रिले आउटपुट चाहिए तो आप एक सिलेक्ट कर सकते हैं और एल्स नहीं चाहिए तो जीरो सिलेक्ट कर सकते हैं।
नोट कीजिएगा कि रिले आउटपुट आप सिर्फ A4 series में सिलेक्ट कर सकते हैं, तो अगर आप A1 या फिर A2 series select करते हैं तो बाय डिफॉल्ट कंट्रोल एक्शन में आपको जीरो मिल जाएगा। थर्ड डिजिट की बात करें तो ये इंडिकेट करता है ट्रांसमीटर टाइप, यानी अगर आपको four to twenty milli ampere output चाहिए तो एक एंड नहीं चाहिए तो जीरो सिलेक्ट कर सकते हैं। Fourth digit after A indicates the accuracy type. जैसे कि हमने पहले ही देखा, इसमें तीन टाइप की accuracy मॉडल्स अवेलेबल है। अकॉर्डिंग टू accuracy तो आप तीनों में से कोई भी आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर बात करें लास्ट टू डिजिट की तो वो इंडिकेट करते हैं pressure रेंज को, जिसके लिए अभी आपको एक टेबल स्क्रीन पे शो कर रहा होगा। तो बेसिकली एज अ कस्टमर अगर हम model A four double one zero zero six select करते हैं तो हमारा जो प्रेशर गेज रहेगा उसमें हमें मॉडल सिलेक्शन के हिसाब से relay output and four to twenty milli ampere transmitter output with accuracy of one percentage and range of zero to five water column मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं प्रोडक्ट ओवरव्यू की। अभी जो आपको वीडियो में मॉडल दिख रहा है वो है एक A4 series का मॉडल। सबसे पहले अगर डायमेंशंस की बात करें तो इसमें आपको डायल का जो डायमीटर मिलेगा वो रहने वाला है अराउंड 130 mm। डेप्थ की बात करें तो अराउंड ये 50 mm डेप्थ के साथ आता है। इसमें आपको एक्सटर्नल वेदर प्रूफ कवर का ऑप्शन भी मिल जाता है at extra cost. Overall dimension with and without weather proof cover अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। नेक्स्ट हम ये देखेंगे कि कैसे ये प्रोडक्ट को इंस्टॉल कर सकते हैं एंड क्या-क्या माउंटिंग टाइप्स अवेलेबल है। तो इंस्टॉल this gauge, तो सबसे पहले कॉमन वे ऑफ इंस्टॉलिंग है फ्लश माउंट। नए एप्लीकेशन के लिए पैनल में 4, 9 और 16 इंच का होल कट करें। कंट्रोलर को प्रोवाइडेड गास्केट के साथ होल में डालें और माउंटिंग टाइप्स और स्क्रूज के साथ पैनल पे सिक्योर करें। ये इंडस्ट्री स्टैंडर्ड होल्स में फिट होने के लिए डिजाइन किए गए हैं जो 4, 9 और 16 इंच से 4, 13 एंड 16 इंच तक के रेंज में होते हैं। तो अगर ये प्रेशर गेज आपके किसी प्रेशर गेज को रिप्लेस करने के लिए ले रहे हैं तो आपके पुराने गेज के एग्जिस्टिंग कटआउट में इजीली फिट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो माउंटिंग टाइप पॉसिबल है वो है सरफेस माउंटिंग। सरफेस माउंटिंग के लिए आपको कंपलसरी वेदरप्रूफ कवर लेना रहता है विद द गेज। तो after mounting the weatherproof cover on the gauge, आप गेज को किसी भी फ्लैट सरफेस पे माउंट करवा सकते हैं with the help of screws that comes with the weatherproof cover. Last जो माउंटिंग टाइप है वो है flush mount with the weatherproof cover. ये वाले माउंटिंग टाइप के लिए दो एक्स्ट्रा लॉन्ग स्क्रूज की जरूरत रहती है to mount the gauge on panel cutout along with the weatherproof cover. तो व्यूअर्स, ये था आपके लिए एक detailed video on Sensocon's digital differential pressure gauge A series. ये सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि एक्चुअली ये प्रोसेस आर्क होता क्या है, what is the purpose of process arc, how do you navigate through all the parameters that are available in this series.
So stay tuned. Hope you all like this video. Thank you so much for watching. If you found this video very helpful, don't forget to like, share and subscribe our YouTube channel. Thank you so much. See you in my next video.